मैं यहाँ आज क्यों आपके साथ बैठा हूँ ये बात करने के लिए, क्या आयुर्वेद में इसका समाधान नहीं है? क्या बिल्कुल भी ऐसी औषध आयुर्वेद में उपलब्ध नहीं है? पिछले काफ़ी समय से हम और आप, पूरी दुनिया कोरोना से लड़ रही है। कोई बिरला देश होगा जहाँ पे इसका प्रभाव नहीं है। कह सकते हैं कि इसकी लहर आई या फिर एक ऐसी विधि पता चल गई जिससे हम वायरसेस को जांच सकते हैं या एक पर्टिकुलर वायरस को जांच सकते हैं, और हम उसके प्रति सजग हुए और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में उसमें हमें आ, ये लगा कि ये फैल रहा है। ऐसे लाखों और वायरसेस होंगे जो हम लोगों को रोज़ाना अटैक करते हैं, हमारा शरीर उससे लड़ता है, छोटी मोटी दिक्कतें आती हैं और फिर हम ठीक हो जाते हैं। लेकिन कोरोना में ऐसा क्या है कि ये ज़्यादा हमें डरा रहा है या ज़्यादा ये इस पे चिंता करने की बात कौन सी है? दरअसल कोई भी चीज़ जब नई नई हमारी पहचान में आती है, हमें उसकी नॉलेज कम होती है, हम उससे लड़ने की कोशिश करते हैं, ऐसी विधियां भी उसमें अपनाई चली जाती हैं जो कि नहीं अपनाई जानी चाहिए थी। समय के साथ फिर बहुत नुकसान उठाने के बाद इंसान को पता चलता है ऐसे नहीं ऐसे करना था। आप पुराने वायरसेस को ही उठाकर देख लीजिए, जब वो नए नए आए तो बहुत लोगों ने अपनी जान गंवाई, बहुत नुकसान हुआ, फिर जाके पता चला नहीं ऐसे अगर ऐसे ठीक कर दे तो जल्दी ठीक हो जाना था, फिर तो डरने की बात ही नहीं थी। और अब वो जो पुरानी बीमारियां अब अगर किसी को हो जाएं तो इंसान कहता है अच्छा तुम्हें वो हो गई है, कोई नहीं, तुम ये कर लो, रेस्ट करो, ठीक हो जाओगे। अब भी हालात ऐसे हैं कि बार बार मीडिया में एक ही चीज़ जब हम सुन लेते हैं तो घबराहट होना स्वाभाविक है। खैर ये बातें अलग हैं। मैं यहाँ आज क्यों आपके साथ बैठा हूँ ये बात करने के लिए, क्या आयुर्वेद में इसका समाधान नहीं है? क्या बिल्कुल भी ऐसी औषध आयुर्वेद में उपलब्ध नहीं है? दरअसल आयुर्वेद में बहुत सारी औषधियाँ हैं जो कोरोना से लेकर के इसके आने वाली स्ट्रीम्स तक और जो वायरसेस जिनके बारे में मनुष्य और हम सब आप लोग परिचित भी नहीं हैं, उन सबसे लड़ने के लिए सक्षम हैं, समर्थ हैं। प्रकृति ने हमें क्या नहीं दिया और उसमें भी आयुर्वेद ने हमें किस चीज़ की समझ नहीं दी अब तक। हर चीज़ उपलब्ध है। कमी कहाँ रह गई? कमी हमारे अपने इंटरेस्ट में रह गई। सरकारों ने अपना जोर लगाया, चूँकि एलोपैथ का जो एक एडवांसमेंट है वो हर जगह पे उपलब्ध है, एलोपैथ के ऊपर फंड्स भी ज़्यादा लगे हैं मॉडर्न मेडिकल साइंस के ऊपर, उसके टीम भी बहुत बड़ी है, तो मुख्य जिम्मेवारी उनको दे दी गई कि आप इससे लड़िए, आप इससे लोगों को बाहर निकालिए, जो कि उनके लिए गर्व का विषय है। हम भी उनके साथ हैं, हम उनको अकेला या वो हमसे कोई अलग हैं ऐसा हम उनको कभी भी एहसास नहीं होने देंगे। लेकिन आयुर्वेद इसमें बहुत पीछे रह गया मेरे ख्याल से। शुरू शुरू में सरकार की गाइडलाइंस थी कि कोई भी चीज़ आप अपने हिसाब से ना करें, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस हैं उसी के हिसाब से चलें। और शुरू शुरू में आयुर्वेद के डिपार्टमेंट्स को, मंत्रालयों को फंड्स भी दिया गया, शायद नहीं भी दिया गया, मैं नहीं जानता, लेकिन बड़ी उम्मीद सी बनी थी कि कोई खबर आएगी, कोई अनाउंसमेंट होगी, कोई रिसर्च होगी जिससे कि हम किसी निष्कर्ष पर पहुंचेंगे। शायद हुई भी हो या हो रही हो, उनको लगता हो कि हमने कर दी है, लेकिन हर किसी के कानों तक नहीं पहुंची। कुछ एक संस्थाओं ने उस पर काम किया, बड़ा काबिले तारीफ है, उनको विरोध भी सहना पड़ा, उसके बावजूद भी ये कह दिया जाए कि वो रिसर्च उनकी कंप्लीट हो गई है, ऐसा नहीं है। आयुर्वेद में हमारे ऋषियों के बनाए कई फार्मूलाज, कई ऐसी उपचार पद्धतियां, औषधियां जो क्लासिकल हैं, जो ऋषियों की बनाई गई हैं, जो वायरसेस आप आज इनका नाम ले रहे हैं, इनसे लड़ने की बातें कर रहे हैं, उन्होंने उसके लिए पहले ही ईजाद करके रख दी हैं। कमी कहाँ रह गई कि हम और आप लोगों को उसकी अवेयरनेस नहीं है। चिकित्सकों में भी एक डर था या है, या एक अपने आप में एक अकेलापन है कि मैं अकेला क्या कर लूँगा, मेरे पास इतनी टीम नहीं है, मेरे पास इतने एडवांस इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि मैं एडवर्स या मैं बहुत ज़्यादा जब क्रिटिकल सिचुएशन किसी पेशेंट की हो तो उसको टैकल कर पाऊँ। ऐसे में हर आयुर्वेद का चिकित्सक अपने आप को उससे दूर रखना ही पसंद करता है कि चलो ठीक है, मैं क्यों बेवजह किसी मसले में या किसी चीज़ में अपने आप को डालूं। तो यहाँ पे हर इंसान जब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता तो है, लेकिन कुछ मजबूरियों के कारण पीछे हटता है, तो फिर पूरी परंपरा, पूरी पद्धति, पूरा का पूरा कल्चर, पूरी की पूरी आयुर्वेद की जो एक हमारी शैली है, जो हमारा एक चिकित्सा का एक ढंग है, प्रणाली है, वो पीछे आ जाती है। ऐसे में चंद लोगों के ऊपर दुनिया की नज़रें टिकी हुई होती हैं कि शायद ये कुछ करेंगे। कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग कर पाए, कुछ लोग नहीं कर पाए। मैं भी सोच रहा था मैं कुछ करूं, लेकिन सरकार की गाइडलाइंस, हमारे जो संविधान कहेगा हम उसके साथ हैं। लेकिन कल का दिन मेरे लिए ऐसा था कि मैंने अब पता नहीं ये चीज़ कितनी नेचुरल है, कितनी चीज़ बढ़ाई जा रही है या वाकई में है, होगी भी। ज़ाहिर सी बात है जो बीमार है, जिसके फेफड़े कमज़ोर हैं, जिसको आ, कोई आ, कह सकते हैं कि बीमारियाँ जल्दी पकड़ती हैं, जो बहुत ज़्यादा बीमारियों में पहले ही घिरा हुआ है, उस व्यक्ति को बहुत प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है कोरोना या किसी अन्य वायरस की चपेट में यदि वो आता है तो। और ऐसे में vaccination के खिलाफ मैं हूँ, मैं ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन क्या सिर्फ vaccination ही बची है हमारी दुनिया में हम लोगों को बचाने के लिए? क्या हम उस पर ही सिर्फ इतना विश्वसनीय अपने आप को लायक करा सकते हैं? क्या आयुर्वेद में ऐसा कुछ नहीं है? बहुत कुछ है, लेकिन हम और आप लोगों को, जो चिकित्सक हैं आयुर्वेद के, जो बड़े जाने माने इंस्टीट्यूट्स हैं, उनको थोड़ी अपनी पीठ थपथपानी पड़ेगी खुद ही, उनको थोड़ा आगे आना पड़ेगा। इसी मकसद से मैं आज आप लोगों के बीच में आया हूँ कुछ बातें शेयर करने के लिए। मुझे ये बहुत पहले शेयर कर देनी चाहिए थी, माफ़ी चाहूँगा। मुझे लगा कि नहीं, मुझे भी इस चीज़ में नहीं पढ़ना चाहिए, सरकार कर लेगी, हम उनका सम्मान करें जैसे वो करें कहें। लेकिन मैंने देखा कि आयुर्वेद की परंपरा में इतना कुछ होने के बावजूद भी हम उसे उपयोग में नहीं ले रहे हैं, तो ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कि नीचे कोई हीरे की खादान हो और उस पे हम मट्टी डाल करके बैठे हैं और रो रहे हैं गरीबों की तरह कि हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, हम क्या करें। ठीक ऐसी ही मेरे अंदर भावना, फीलिंग आ रही थी। तो मैंने सोचा मैं एक चिकित्सक भाई बहनों को एकत्रित करूं, अपने साथ जोड़ूं और उनको अपना संदेश, अपनी अपनी अभिव्यक्ति मैं साझा करूं कि वो लोग ऑथराइज हैं पूरी देश दुनिया में प्रैक्टिस के लिए। वो लोग, मेरे पास इतनी टीम नहीं है, मैन पावर नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए, परमात्मा करे मैं भी काम कर रहा हूँ कि ये धीरे धीरे हम इस सेवा को अपनी आ, हर घर पहुँचाएं, घर घर पहुँचाएं, दुनिया के आखिरी दरवाजे तक पहुँचाएं। लेकिन फ़िलहाल के लिए क्या किया जाए? फ़िलहाल के लिए हम और आप लोगों को एकजुट होना पड़ेगा। तो आइए जानते हैं हमें क्या करना पड़ेगा इस कोरोना से लड़ने के लिए, इसे दूर करने के लिए, इसे ख़त्म करने के लिए, लोगों को इससे बाहर निकालने। सबसे पहले ये देखना होगा कि हमें तीन भागों में उपचार को बांट लेना चाहिए। एक प्रिकॉशन, जो कि रोग आने से पहले ही, जब रोग का पूर्व रूप तैयार होता है या उससे भी पहले की अवस्था में हम उसको एज अ रसायन कह दें, एज अ उसमें हम लोगों की immunity बढ़ाने के लिए कह दें, तब करना है ये उपचार। इसमें हमने क्या करना है, इसमें आप लोगों के पास सैकड़ों दवाइयाँ होंगी, लेकिन मैंने अपनी चॉइस से दो चार आइटम चुनी जो मुझे लगा कि 95% लोगों पे ये सही बैठ जाएंगी, बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना किसी ज़्यादा उलझन के। तो उसमें सबसे ऊपर मुझे जो लगा वो था banafsa. banafsa का हालांकि हमने शरबत भी बनाया है और बहुत फार्मेसियां बनाती भी हैं। मैं कोई अपॉर्चुनिटी को कैश करने के लिए आपको वीडियो नहीं बना रहा हूं, मैं अवेयर करने के लिए बना रहा हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ। इसलिए मैं कहना चाहूँगा जो भी अच्छी फार्मेसी, जो भी अच्छा ब्रांड banafsa शरबत को बनाए, आप उसे रिकमेंड कर सकते हैं एज अ प्रिकॉशन भी और एज अ ट्रीटमेंट भी। ये अगर किसी को कफ और म्यूकस की कंडीशन है तो गर्म पानी में, गुनगुने पानी में जितना वो सह सके उस तरह के पानी में उसे एक कप पानी में चार पाँच चम्मच सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन से पाँच बार उसको सिप सिप करने के लिए पीने को दिए जा सकते हैं। ये दो तरह के काम करेगा। एक तो ये इन्फेक्शन को दूर करेगा, फेफड़े की छोटे मोटे इन्फेक्शंस को ये पकड़ लेगा, साथ ही साथ ये फेफड़ों को मजबूत भी बनाएगा। हमारा ये जो जितना ट्रैक है, एपिगैस्ट्रियम पार्ट है, उसको भी मजबूत करेगा। और साथ ही साथ बनफसे की खासियत ही यही है कि हमारा ये फेफड़ों का मंडल है जो जब ये ब्लड स्ट्रीम में जाता है उसके बाद इसका मेन फंक्शन जो है शरीर के पित्त को कम करना होता है और कफ को भी कम करना होता है। दोनों चीज़ें एक साथ करता है। जहां एक तरफ दूसरी दवाएं गर्मी कर जाती हैं, कई बार पेशेंट को हम कफ सुखाने की दवाइयाँ देते हैं, वहाँ ये सेफ है बच्चों से लेके गर्भवती महिलाओं तक। कोई डायबिटिक पेशेंट हो अगर, तो आप उसे कह सकते हैं कि भाई आप इसे ना लें, आप चाहें तो आप banafsa के सूखी जड़ी बूटी या बेल जो भी वो ले आएँ, उसे ताज़ी लाइएगा, ज़्यादा पुरानी ना मिले, ज़्यादा फीकी ना मिले, उसमें रंग हो फूलों में, उसकी पत्तियों में, वो उबालिए, उसका काढ़ा बनाइए। दो तीन चम्मच banafsa, चार चम्मच ले लिया और डेढ़ गिलास पानी में उबाला, जब एक तिहाई रह जाए तो उसको, उसमें अगर डायबिटिक है तो बिना शुगर मिलाए भी उसको छान के सिप सिप करके पी सकता है, दिन में एक दो बार तीन बार। इससे फेफड़ों की रक्षा हो जाएगी तरह तरह के इन्फेक्शन से। और सांस चढ़ना, सांस रुकना, जैसे कई लोग कहते हैं मुझे ब्रीदिंग लेने में कठिनाई हो रही है, ये काफ़ी मददगार है। इसमें कई कॉम्बिनेशंस और ऐड किए जा सकते हैं जो कि वैद्य भाई बहन अपनी समझ से कर भी सकते हैं, मेरी इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं रहेगी। मैंने एक ही जड़ी बूटी क्यों चुनी, क्योंकि हमें अगर पूरे विश्व को स्वास्थ्य देने की बात करनी है तो सबसे पहले चीज़ इकोनॉमिकल होनी पड़ेगी, कम खर्चे में होनी पड़ेगी। ज़्यादा औषधियों के कॉम्बिनेशन करेंगे तो किसी को उसको डाइजेस्ट करने में या सूट करवाने में दिक्कत आ, आ सकती है, इसीलिए मुझे ये banafsa ज़्यादा बढ़िया लगा। दूसरे नंबर पे जो हमें रक्षा के लिए, प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के लिए करना है वो है giloy वितरण। सभी चिकित्सक भाई बहन अपने साथ संपर्क में जुड़े हुए सभी रोगियों को, उनके परिवारों को एज अ प्रिकॉशन giloy ज़रूर रिकमेंड करें कि आप इसको 48 दिन तक, एक मंडल तक 48 दिन तक कोई भी औषधि दी जाए तो पूरा उसका एक immunity का अंदर एक तैयार हो जाता है एटमॉस्फेयर बॉडी में।
तो वो एक कोर्स करवा दे अड़तालीस दिन का हर किसी को सुबह शाम, चाहे वो गोली की फॉर्म में ले ले, चाहे वो उसकी डंडी जो एक साल पुरानी हो जिस पे छिलका आ गया हो उसका छिलका उतार के उस डंडी को छः इंच की डंडी को चबा चबा के दातुन करके उसका रस पी जाए सुबह। इस तरह से giloy उसकी रोज़मर्रा के जीवन में आ जाए। और वो अड़तालीस दिन दे करके लगातार खाते ही जाना ऐसा नहीं है। उसके बाद अगर कुछ समय ना भी ली जाए, दूसरे लोगों तक वो पहुंच सके, उसकी शॉर्टेज ना आ जाए, इसका भी ध्यान रखना है। तो 48 दिन मुझे लगता है कि ये काफ़ी अच्छा उसका कोर्स हो जाएगा immunity बढ़ाने में, क्योंकि छोटे मोटे वायरसेस आपके हवा में मौजूद हैं, टेबल पे मौजूद हैं, आपके कहीं पे हम टच करते हैं, कहीं ना कहीं से आएंगे। तो हमारा अल्टीमेट सोल्यूशन तो यही है, इसमें हम करें। बाकी जैसे जैसे मौसम जहाँ जहाँ ठंडा है ज़्यादा, वहाँ ज़्यादा च्यवनप्राश, ayurvedic पेय ज़्यादा प्रयोग कराए जाएं। जिसकी प्रकृति ज़्यादा ठंडी है उसको ऐसी चीज़ें ज़्यादा दी जाएं, जिसकी प्रकृति ज़्यादा गर्म है उसको सिर्फ यही दो चीज़ों पर रख के कुछ इस तरह की चीज़ें और कुछ प्राणायाम, इस तरह की चीज़ें। नस्य तो मैंने पहले भी बोला था, जिस दिन कोरोना आया था उसी दिन मैंने आपको कहा था कि आप नस्य नासिका में दे सकते हैं, आप अणु तेल से नस्य दें, आप नासिका में आ, कोई और ऐसा औषधीय तेल प्रयोग कर सकते हैं उस रोगी की कंडीशन के हिसाब से। तो ये आपको कर लेना चाहिए। साथ ही साथ उसे जितना वो मालिश करेगा, जितना ज़्यादा वो आ, अपने आप को प्राणायाम करके, योग करके अपने टॉक्सिन्स को रिमूव करेगा, अपने आप को बिल्ड करेगा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, दुनिया में वही सर्वाइव कर पाता जो फिटेस्ट है। तो अपने आप को फिट रखने का शौक वो हर कोई बनाए, तो इससे एक प्रिकॉशन हो जाएगी। दूसरे चरण में हमें ऐसे रोगियों को रखना है जिनमें या तो लक्षण नहीं है, सिर्फ रिपोर्ट पॉजिटिव है, या थोड़े बहुत लक्षण हैं लेकिन उनकी पास्ट हिस्ट्री बहुत ज़्यादा रोग से ग्रसित नहीं है, या यूँ कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा कोई क्रॉनिक प्रॉब्लम, कोई मेजर हेल्थ इशू नहीं है और आपको पूरा श्योर है कि ये आराम से इस समस्या से बाहर आ जाएंगे। उसमें आप उनको जो चिकित्सा हमने या जो चीज़ें हमने प्रिकॉशन के लिए दो दी थी वो तो देनी ही है, साथ ही साथ उनके symptoms को देख करके आप औषधि का चुनाव कर सकते हैं। लेकिन सबसे मेन औषध जो मैं समझता हूँ वोकल एरिया में, नॉस्ट्रल के एरिया में और ऊपर के ट्रैक में जो ये वायरस है ये अटैक कर रहा है, इसके लिए tribhuvan kirati ras बेस्ट है। और इसके अलावा इसके ऑल्टरनेट रस भी बड़े हैं, बहुत सारी वटियाँ और हैं, गोलियाँ हैं, रस वटियाँ, तो वो चलाई जा सकती हैं। आप चिकित्सक हैं, आप अपनी सूझबूझ से उनको दे सकते हैं। लेकिन tribhuvan kirati ras आप डिसाइड कर सकते हैं तीन दिन देना है, सात दिन देना है या पंद्रह दिन का कोर्स करवाना है। क्योंकि मैंने देखा कुछ लोगों में ये तीन दिन ज़रूरत पड़ रही है, कुछ लोगों में सात दिन ज़रूरत पड़ रही है, पंद्रह दिन शायद ही किसी को ज़रूरत पड़ जाए।
तो पहली दूसरी डोज में तो बुखार उतार देता है, साथ में अगर किसी को बुखार के symptoms भी दिख रहे हैं तो उतार देता है। हम इसको अगर नॉर्मली दें तो दो से तीन रत्ती देते हैं तीन बार दिन में। शहद में देना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, अनुपान इसका शहद होना चाहिए, चटाया जाए तब भी यहाँ लगेगा। जो शहद से एलर्जिक हैं या जिनको शहद मना है या यूँ कह दें कि जो जैन परिवार से हैं शहद नहीं लेते हैं, उनको आप गाढ़े चीनी के घोल से चटा सकते हैं। चटाना बेटर रहेगा बजाय इसके कि पानी से दिया जाए। पानी से देना तो ऐसा होगा कि जैसे तीर निशाने पे लगा ही नहीं। तो ये एक औषध है। इसके साथ आप अपनी समझ से लक्ष्मी विलास रस का अनुपान एक कॉम्बिनेशन ले सकते हैं, योग ऐड कर सकते हैं। उसमें अगर कफ की अधिकता है तो लक्ष्मी विलास रस अकेला अगर कई बार नहीं कर सकता तो आप उसके साथ कोई क्वाथ ऐड कर सकते हैं सुबह शाम। यदि वो बच्चा है, महिला है, उसको छोड़ करके कोई खाली पेट का काढ़ा भी दे सकते हैं। तो इस तरह से आप उसको अपने पूरे की पूरी गाइडेंस में रख सकते हैं। मैं समझता हूँ आंवला या त्रिफला, त्रिफला इसमें बहुत अच्छी भूमिका निभा सकता है। किसी को अगर औषध गर्म करती है या किसी को लगता है कि उसको विटामिन सी रिच देना है, तो आप ऐसे में उसको इस तरह से किसी हमारे आंवला या त्रिफला में विटामिन सी बहुत होता है, साथ में कहीं ना कहीं उसकी diet में गाजर और काले चने का सूप, गाय का घी, खिचड़ी, और उसको बोला जाए कि तुम ज़्यादा हरी मूंग लो छिलके वाली ताकि तुम्हारा वीर्य बढ़े, बल बढ़े। उसे ब्रह्मचर्य में रहने को कहा जाए, सेलिबेसी में रहे अपने, अगर वो शादीशुदा है या अपनी एक कोई उसकी पर्सनल इस तरह से कोई आ, आ, बहुत ज़्यादा वो उसकी ध्यान इस तरफ है तो उसे हटाया जाए, उसे एक लिमिट बांधी जाए कि तुम्हें इस तरफ रहना है, ऐसे रहना है। क्योंकि ये एक क्वारंटाइन होता है जिसमें आप अपने आप को लिमिट कर लेते हो एक जगह में। एक ये क्वारंटाइन है जिसमें आप अपने इंद्रियों पे संयम करते हो तो आपकी ताकत बढ़ती है। तो यहाँ पे उसको खाने के लिए और हम सेब दे सकते हैं, आंवला दे सकते हैं। आंवला को हम सब्जी में उबलवा देते हैं तो उससे होता क्या है कि उसका खटास भी कम हो जाती है। उसको घी वाला कंटेंट जब उसमें कुक हो जाता है, पक जाता है, तो वो गले को भी ख़राब नहीं करता, पकड़ता नहीं है। तो बड़ा अच्छा उसमें एक पाचक गुण भी आ जाते हैं। तो एक ये बड़ा अच्छा मेरे ख्याल से ही रहेगा। और साथ साथ खाने के लिए और चीज़ें अगर पूछें तो अनार, अनार यूँ तो खट्टा है और कफ बढ़ा सकता है, लेकिन अगर उसमें सुआ लगा के उसको आग पे भून लिया जाए बैंगन की तरह, उसमें से फिर जब गरम गरम अनार निकले निकले जब छिलका जल के, तो उसको जब आप थोड़ी उसके ऊपर, अगर वो पित्तज नहीं है प्रकृति का तो उसमें काली मिर्च लगा के, अगर वो पित्तज है तो सिंपल उसमें हल्का सा गुनगुना नमक आदि लगा के ऐसे उसको चूसने को, चबाने को दिया जाए तो वो बड़ा अच्छा काम कर जाएगा फेफड़ों की ताकत बढ़ाने के लिए। oxygen level घट रहा होता है उसको ऊपर लाने के लिए, साथ ही साथ immunity के लिए भी, खून बढ़ाने के लिए, बीमारी से लड़ने के लिए। इसके अलावा अमरूद होता है जो वो भी इसी तरह आग पे भुन करके दिया जा सकता है, वो भी कफ से लड़ लेगा। यूं तो दोनों फल कफ बढ़ाते हैं, लेकिन जब भुन के दिए जाते हैं तो ना तो किसी को गर्म करेंगे ना ही ये कफ बढ़ाएंगे। सेब खिला दिया सादा, अब ऐसे में फल कई बार कच्चे फल कफ करते हैं तो केला तो देना नहीं, लेकिन फल भी गर्म पानी में डिप करके थोड़ी देर फिर उसके बाद दिए जाएं, ये काफ़ी अच्छा रहेगा। खाना जो नहीं देना उसमें वो है केला, चावल, दही, दूध भी थोड़े समय बंद करके उसको बोलो अगर लेना ही है तो हल्दी वाला दूध ले ले, अगर ले सकते हो तो एक आता है उसको हम बोलते हैं चातुर्जात चूर्ण। चातुर्जात चूर्ण के ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है, चार चीज़ें मिल करके बनती हैं। तो आप उसको बोलें कि दूध में इसे उबालें और फिर चाय छान लें चाय की तरह, फिर दूध पिएं, देखिए दूध कफ नहीं करेगा, देखिए दूध आपके गले में कोई इन्फेक्शन क्रिएट नहीं बढ़ने देगा। बढ़ती कब है? जब रात को लोग दही खा रहे हैं, रात को खीरा खा रहे हैं, खाने की सब्जी में ऊपर से क्रीम डाल के खा रहे हैं। ये निमंत्रण है सरासर फेफड़ों के रोगों को, वायरसेस को पनपने के लिए। आप अपने अंदर एक म्यूकसी, एक वातावरण पैदा कर रहे हैं कि वो आके पनपे। अगर आपका फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस अच्छा काम कर रहा है तो नो डाउट अगर अंदर कोई वायरस जा रहा है तो आपकी immunity बॉडी किसको किल कर देगी। लेकिन अगर आपका वातावरण अंदर उस वायरस से लड़ने के कैपेबल नहीं है, आपने खुद ऐसे आहार ले रखे हैं, आपको पता नहीं है आहार का संयम क्या होता है, तो आपको वायरसेस पकड़ेंगे ही पकड़ेंगे। यहाँ तक आपने जनरल एक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट पूरा कर लिया। अब इसके बाद बारी आती है Advanced Treatment की। हालांकि Advanced Treatment के लिए आपको टीम में काम करना पड़ेगा, पूरे के पूरे हॉस्पिटल्स को एक तरह से एकजुट होकर के काम करना पड़ेगा। गवर्नमेंट के प्रोटोकॉल जो बने हैं, गवर्नमेंट की जो नियमावली है उसको भी ध्यान में रखना पड़ेगा। लेकिन फिर भी मैं समझता हूं कि आयुर्वेद में Advanced Treatment जब किसी चीज़ की करनी है तो वहां पे कोई स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल लागू नहीं होता, स्टैंडर्ड निर्देश लागू किए जा सकते हैं, कुछ information, knowledge, database, study, research provide कराई जा सकती है चिकित्सकों को कि आप ऐसा ऐसा कर लें, ऐसी सिचुएशन हो तो ऐसा कर लें, ऐसी सिचुएशन हो तो ऐसा कर लें। अगर ऐसे में मैं आपको बोल दूं कि स्टैंडर्ड कोई एक चिकित्सा का एक ए मेडिसिन यूज़ कर लो, एडवांस लेवल की प्रॉब्लम में, तो मैं भी गैर जिम्मेदार गिना जाऊंगा और मैं भी आपको गलत गाइड करता हुआ गिना जाऊंगा, जो कि मैं नहीं करना चाहता। लेकिन आप चाहें तो मुझे कमेंट्स में इसी वीडियो के नीचे, आ, अगर आप चिकित्सक हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, मेरे से कुछ पूछ सकते हैं, अपना अनुभव दूसरों से साझा कर सकते हैं। तो मिलजुल करके चर्चा करके हम फिर एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें हम कुछ ऐसी बातें करेंगे, जिसमें हम कुछ ऐसी एडवांस लेवल की चीज़ों को कवर करने की बातें करेंगे। हालांकि मैं अंत में जाते जाते इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि oxygen level जब गिरे तो भीम सैनी कपूर या सादा कपूर अगर मिल जाए तो वो किसी कांच के मर्तबान में दो तीन टुकड़े 40-50 ग्राम की मात्रा में बंद करवा दिए जाएं, एक व्यक्ति के लिए एक। उसमें अगर वो दिन में खोले उसे और पाँच सात लंबी सांसें सांसें खींचे और फिर बंद कर दे उसको, वो अपना डिब्बा अलग रख ले। इस तरह से अगर वो कर लेता है तो oxygen का लेवल भी बढ़ जाएगा, उसका सांस लेने की तकलीफ से उसे निजात मिल सकती है। ये एक कॉम्प्लीमेंट्री साथ में करवाया जा सकता है। अगर ये नहीं करवाना है तो उसे रात को सोते समय श्री गोपाल तेल छाती पे, फेफड़ों पे मालिश करवाई जा सकती है, उसमें थोड़ा अमृत धारा मिलाया जा सकता है। नासिका के बाहर एक एक बूंद अमृत धारा की लगाई जा सकती है जब सांस रुके, उसमें भी मुंह ढकना होता है बाद में, फिर हवा तेज ना पड़े तो उससे भी सांस खुल करके आ सकती है। अजवाइन की भाप दिलवाई जा सकती है, बहुत कुछ किया जा सकता है। तो यहाँ पे oxygen बढ़ तो जाएगी कपूर से, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, कपूर की इनहेलेशन आयुर्वेद की दवाई ले रहा है या वो एलोपैथ की ले रहा है या होम्योपैथ की ले रहा है, तो उससे आधा घंटा पहले या आधा घंटा बाद रखें, तुरंत साथ साथ ना जोड़ें, उसका गैप होना ज़रूरी है ताकि वो दूसरी दवाई को डोमिनेट ना कर जाए, उसके बेनिफिट को, उसके होने वाले लाभ को ना ख़त्म कर जाए। इतना अगर हो गया तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी चीज़ें कवर हो गई मेरी, जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता था आ, इस वायरस के संदर्भ में और चिकित्सकों को मोटिवेट करने के संदर्भ में। मेरा मकसद आप लोगों को मोटिवेट करना था, ना कि सरकार की कोई प्रोटोकॉल्स को छेड़ना था। मैं बहुत उम्मीद करता हूँ सरकार से भी, प्रार्थना भी करता हूँ कि जहाँ हमारी ज़रूरत है हमें आप आगे लगा दो, जहाँ हमें हमारी ज़रूरत है हमें पीछे आप अपने साथ ले लो। हमें नाम की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ आयुर्वेद आगे बढ़े, लोग बचें, लोग जो आज जूझ रहे हैं इससे, पैसा नहीं है घरों में खर्च करने के लिए, एक आदमी वही दवाई ढूंढने के लिए हर कोई घूम रहा है, वो ब्लैक में बिक रही है। ये चीज़ इतनी ज़्यादा हम लोगों के लिए इतनी ज़्यादा ये सोचने योग्य है कि हम भी सोच में पड़ जाते हैं कि क्या करें। ऐसे में मैंने जहाँ तक मदद कर सका, मैंने मदद करने की कोशिश के लिहाज से ये वीडियो बनाया। मेरा मकसद किसी की भावना को, किसी की पद्धति को, किसी की प्रोटोकॉल को ठेस पहुंचाना नहीं था। आयुष मंत्रालय से भी मेरी प्रार्थना है कि वो भी इस चीज़ में देखो, आपने कोशिश नहीं करी, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, बड़ी कोशिश की होगी, लेकिन इसको हवा देने की ज़रूरत है, हमें भी आगे आने की ज़रूरत है, ताकि आयुर्वेद के चिकित्सक में एक मैंने देखा है कि एक ऐसा भाव आ रहा है कि नहीं हम क्या करेंगे इसमें, ये तो उनका काम है, हमें हमें कोई ऊपर, क्योंकि उसको रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिल पाती। आप एटलीस्ट रिकॉग्नाइजेशन दिलवाने के लिए आप ज़रूर हमारे इस चीज़ में जुड़ें या हमें अपने साथ जोड़ें। तो ये चीज़ हमारे लिए गौरव का विषय है कि हमारे ऋषियों ने इतना कुछ, इतने रस रसायन, इतनी चीज़ें दी हैं, और अगर दो चार दस बीस हॉस्पिटल आयुर्वेद के कोरोना के लिए रिसर्च सेंटर बनाने भी पड़ जाएं, शायद बने भी होंगे, और उसमें अगर जान झोंक दी जाए तो बहुत कुछ हो सकता है। कोई भी समस्या इंसान के इंटेलेक्ट से बड़ी नहीं होती। यही मेरा आज का संदेश है। विल पावर बढ़ाइए, हंसिए हंसाइए, खुश होइए, विपत्ति के समय में भगवान को याद करिए, उससे बहुत बल मिलता है। इतना बल मिलता है कि कई कई बार औषधियाँ धरी की धरी पर रह जाती हैं। वहाँ पे कहते हैं सर्व रोग का औषध नाम, नाम का जो अंदर एक मोटिवेशन बल आता है वो कई बार ज़्यादा काम कर जाता है। तो आपका कोई भाव, विचार, राय, सुझाव, प्रतिक्रिया जो भी कुछ है नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। एक छोटा सा निवेदन, आप इस नॉलेज को अपने तक सीमित ना रखिए। आप अगर चिकित्सक हैं तो इसे अपनी समझ को भी इसमें मिला दो। मैं नहीं कहता कि मुझे अंधाधुंधा अपने आंखों पे पट्टी बांध के फॉलो करना है। कुछ विचार करिए, मैं कहाँ सही था, कहाँ गलत था, क्या है और करने लायक क्या किया जा सकता है, हम सब मिलकर क्या कर सकते हैं, इस पे विचार होना बहुत ज़रूरी है। खासकर तब जब हमें लगता है कि अब पिछले एक वर्ष हो गया हम देख रहे हैं कि ये चीज़ अब जाने का नाम नहीं ले रही है, तो हमें इसे भगाना होगा हाथ में लठ लेकर के। आज फिलहाल इतना ही, नमस्कार।